अस्सलामुअलैकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है डिक्री ऑर्डर एंड जजमेंट, आज हम इसको एक्सप्लेन करके पढ़ेंगे, फिर इनका डिफरेंस पढ़ेंगे और इनके एसेंशियल्स पढ़ेंगे। डिक्री जो है उसकी डेफिनेशन दी हुई है section two, section two two of CPC में, ठीक है। इसमें क्या कहते हैं, the formal expression bare act की देख लेते हैं कि the formal expression of adjudication which so far as the court expressing it conclusively determine the right of the parties with regard to all or any of the matter in controversy in the suit and may be either preliminary or final. यानी कि इसके क्या है कि फॉर्मल एक्सप्रेशन है, कोर्ट का फॉर्मल एक्सप्रेशन है इसमें। फिर क्या कर रहा है, एडजुडिकेशन कहते हैं कि यानी कि कोर्ट का जो जुडिशियल डिसीजन है, कोर्ट जुडिशियल डिसीजन है कोर्ट का, जिसमें वो क्या कर रही है, राइट ऑफ पार्टीज़ के राइट्स डिटरमाइन कर रही है और जो उनके दरमियान में कोई तज़ाद है, एक या एक से ज़्यादा जो उनके दरमियान में मैटर कंट्रोवर्सी में है, उसके में उनका राइट जब बता रही है कि प्लेंटिफ का ये राइट बनता है या डिफेंडेंट का ये राइट बनता है, और वो कंक्लूसिव तरीके से बता रही है, यानी कि फ़ाइनल तौर पे बता रही है, तो वो क्या हो जाएगा, वो डिक्री होगा, ठीक है। यानी कि एक बंदे के पास किसी का घर है तो वो उससे, यानी कि प्लेंटिफ उससे वो अपना घर रिकवर करना चाह रहा है तो वो दावा करता है। जैसे ही वो कोर्ट में दावा करेगा तो वो कोर्ट में कोर्ट को बताएगा कि मैं मेरे नाम पे घर है और इसने कब्ज़ा मार लिया है, इस तरह वो सारी डिटेल्स कोर्ट में बताएगा। फिर कोर्ट जब उसमें फ़ैसला करेगी, दोनों का जो पहले मालूम करेगी कि पहले मैटर इसमें क्या है, कंट्रोवर्सी क्या है इसमें, ठीक है, उसको डिटरमाइन करने के बाद फिर वो डिफेंडेंट से बोलेगी कि तुम अभी जो है इसको घर वापस करो क्योंकि ये इसके नाम पे है और ये सारे प्रूफ भी हैं। उसके बाद जब वो यानी कि उसके हक़ में फ़ैसला होगा फ़ाइनल तरीके से, तो वो क्या होगा, वो डिक्री होता है। फिर का डिक्री के जो है आगे दो काइंड्स हैं, डिक्लेरेटरी और एग्जीक्यूटरी। डिक्लेरेटरी वो होता है जो कि एग्जीक्यूट नहीं किया जाता, ठीक है। एग्जीक्यूटरी क्या क्या होता है, जो कि वो डिक्री जो कि एग्जीक्यूट की जाती है, जिसके लिए एक अलग से केस किया जाता है। यानी कि देखो एक बंदे के हक़ में डिक्री फ़ैसला हो गया है, फिर क्या होता है, एक एग्जीक्यूशन कराई जाती है, यानी कि अभी तो उसके हक़ में सिर्फ फ़ैसला हुआ था, एग्जीक्यूशन के ज़रिए उसको फिर घर दिलवाया जाएगा, तो यानी कि वो इन्फोर्सेबल बाय लॉ और एग्जीक्यूटरी नेचर की हो तो वो क्या है, एग्जीक्यूटरी डिक्री है। फिर इसकी क्लासेस हैं कि क्लासेस में क्या कहते हैं कि डिक्री की पांच क्लासेस हैं। सबसे पहले कहते हैं प्रिलिमिनरी डिक्री, वो डिक्री जो कि मैटर इन कंट्रोवर्सी कुछ चीज़ें थी जिसमें कुछ चीज़ें सबसे पहले ही मतलब कि देख ली गई हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम खुला का देखते हैं कि खुला के केस में क्या होता है कि जैसे यानी कि इनिशियल स्टेज पे ही उसको उसका सामान जहेज़ दे दिया जाता है, यानी उस ब्राइड को, ठीक है, ब्राइडल को दे दिया जाता है सामान जहेज़ वापस। तो फिर क्या होगा, जो कि ये उसकी प्रिलिमिनरी डिक्री होगी। फिर बाद में जब उसका केस आगे चलता जाता है और उसके सारे जो मैटर इन कंट्रोवर्सीज थे वो सॉल्व हो जाते हैं, तो वो क्या होगा, वो फाइनल होगा। फिर पार कुछ डिक्रीज ऐसी होती हैं जो पार्शली प्रिलिमिनरी होती हैं या पार्शली फाइनल होती हैं, जिसमें कुछ फैसला पहले कर दिया जाता है, कुछ फैसला बाद में किया जाता है, और यानी कि वो पार्शली प्रिलिमिनरी और पार्शली फाइनल हो जाता है। फिर फोर कहता है ऑर्डर रिजेक्टिंग आ प्लेंट्स, ऐसे कोई ऑर्डर जिसमें प्लेंट को रिजेक्ट कर लिया जाए तो वो क्या होगा, वो भी डिक्री की फॉर्म में है, ठीक है। यानी कि ऑर्डर है जिन कोई कोर्ट ऐसा कोई ऑर्डर करती है जिसमें प्लेंट को रिजेक्ट कर लेती है, जो कि लॉ ने उसको ऐसा कि बताया होता है कि ऐसा प्लेंट नहीं लाना, और या जो क्या होगा कि ऐसे अगर प्लेंट कोई रिजेक्ट किया कर दिया जाए तो वो भी डिक्री में शामिल होंगे। फिर फाइव में कहते हैं कि determination of question under certain provision, यानी कि प्रोविजन जो कुछ दी हुई है इसमें कहता है कि अंडर सेक्शन 144 रूल 21 और रूल नहीं ऑर्डर 21 रूल 60 98 99 101 103, इसके अंदर जितने भी कंट्रोवर्सीज बताए हुए हैं तो इसके अंदर अगर कोई फ़ैसला अदालत करती है उस ऑर्डर के ख़िलाफ़ कोई क्वेश्चन डिटरमाइन करी है तो वो क्या होगा, वो भी डिक्री होगा। फिर इसमें आगे जो बताया हुआ है कि कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि डिक्री नहीं होती, कुछ ऐसे ऑर्डर्स होते हैं उसको डिक्री में शामिल नहीं किया जाता है, जिसमें क्या होता है जैसे अपीलेट ऑर्डर हो गया, ठीक है, यानी कि कोई ऑर्डर किया जाता है उस ऑर्डर के ख़िलाफ़ अगर आप अपील के लिए जाते हो उस, तो ऐसे ऑर्डर जिनके ख़िलाफ़ अपील की जा सकती है तो वो डिक्री नहीं होगी। इसकी एग्जांपल ये है कि अंडर सेक्शन फोर्टी सेवन के अंदर कुछ questions to be determined by the executing court, तो ये क्या है, ये भी अपीलेट ऑर्डर है, कोई ऑर्डर के ख़िलाफ़ अपील की जा सकती है तो ये डिक्री में शामिल नहीं है। फिर डिसमाइजल इन डिफ़ॉल्ट है, जैसे कि कोई प्लेंटिफ है या उसका वकील वगैरह कोर्ट में हाजिर नहीं हुआ और कोर्ट उसको बुला रही थी, वो नहीं आया, या इन पर्सन वो पर्सन खुद अपीयर नहीं हुआ, तो उसका अगर प्लेंट रिजेक्ट हो जाए या सूट जो था दावा रिजेक्ट हो जाए ऑर्डर नाइन या ऑर्डर सेवनटीन के अंदर, तो क्या होगा, तो ये भी डिक्री में नहीं आएगा, ठीक है। फिर अभी देख लेते हैं ऑर्डर को। ऑर्डर है कि अंडर सेक्शन टू फोर्टीन के अंदर आ रहा है, इसमें है कि इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। The formal expression of any decision of a civil court which is not a decree, formal expression है, ठीक है, यानी कि रिटन फॉर्म में है, प्रिसाइसली फॉर्म में है, रिटन होना चाहिए और उसकी लैंग्वेज ऐसी होनी चाहिए कि उसको वो समझ आए। डिसीजन है, किसका डिसीजन है, सिविल कोर्ट का, ठीक है। कोई ऑर्डर जो कोर्ट कर रही है वो कौन सी कोर्ट कर रही है, वो सिविल कोर्ट कर रही है, ठीक है। और which is not a decree, वो ऑर्डर जो हो वो डिक्री में शामिल ना हो, यानी कि वो कोर्ट और हर फैसले पे ऑर्डर करती होती है ना, फाइनल जो उसका होता है वो डिक्री भी जब फैसला मुकम्मल हो जाता है, दोनों आर्गूमेंट सुन लिए जाते हैं, फिर उस पर जो है वो जजमेंट देता है, जजमेंट के बाद वो डिक्री होती है। क्या कहता है कि वो डिक्री ना हो तो वो ऑर्डर होगा। इसकी क्लासेस हैं कि फ़ाइनल ऑर्डर और इंटरलोकेटरी ऑर्डर, ठीक है। कुछ ऐसे ऑर्डर्स होते हैं जो कि हमेशा के लिए कर दिए जाते हैं, कुछ इंटरलोकेटरी ऑर्डर होते हैं जो इंटरिम ऑर्डर हो जाते हैं, ठीक है। जैसे स्टे का हो गया कि स्टे करवाया जाता है तो वो इंटरलोकेटरी ऑर्डर है।
फिर जजमेंट को देख लेते हैं सेक्शन टू नाइन के अंदर टू नाइन के अंदर है कि statement given by a जज on the ground of decree and order, यानी कोई भी स्टेटमेंट अगर जज दे रहा है या कोर्ट दे रहा है तो वो क्या आ, किस पर दे रहा है, डिक्री या ऑर्डर पर दे रहा है, ठीक है, तो वो क्या होगा, वो जजमेंट है। फिर ये क्या है कि वो जजमेंट रिटन फॉर्म में होना चाहिए, एक ये बात माइंड में रख लें। और फिर क्या होना चाहिए, और दूसरा इसमें ये बात है कि जजमेंट और हमेशा जो है डिक्री और ऑर्डर को फॉलो करता है, ठीक है। फिर अभी इसके हम डिफरेंस देख लेते हैं कि इसके डिफरेंस क्या है। अगर डिक्री और पहले डिक्री और ऑर्डर का डिफरेंस देख लेते हैं। अच्छा, जजमेंट की एक और बात भी माइंड में रख लेना कि सबसे पहले क्या होता है, जैसे ही यानी कि कोर्ट आर्गूमेंट सुनती है, जैसे फिफ्टीन डेज़ यानी कि एविडेंस कंप्लीट होते हैं, कोर्ट ज़्यादा से ज़्यादा फिफ्टीन डेज़ देती है, फिफ्टीन डेज़ से ज़्यादा नहीं देती, और फिर वो आर्गूमेंट सुनती है। जैसे ही कोर्ट आर्गूमेंट सुनेगी उसके बाद ही उस आर्गूमेंट के बेस पे वो जजमेंट यानी कि जजमेंट देगी, और वो जजमेंट जो होगी वो हमेशा डिक्री को फॉलो करेगी, ठीक है। ये अंडर सेक्शन थर्टी थ्री के अंदर है। फिर डिफरेंस देख लेते हैं कि एज टू नेचर, यानी कि डिफरेंस ये जो है ये डिक्री और ऑर्डर के डिफरेंस हैं कि जो हर एक डिक्री जो है वो एक ऑर्डर की तरह है, लेकिन हर एक ऑर्डर डिक्री नहीं है। फिर जो है अपील, फर्स्ट अपील जो है वो हर एक डिक्री में लाई की जाती है अंडर सेक्शन 96 रूल 41 है। फिर जो है ऑर्डर के ऑर्डर अपीलेबल है, वो सिर्फ ऑर्डर ऑर्डर 43 के अंदर जो भी चीज़ें बताई गई हैं या 104 सेक्शन के अंदर बताई गई हैं उसमें फ़र्स्ट अपील होगी, और सेकंड अपील ऑर्डर के ख़िलाफ़ नहीं हो सकती, सेकंड अपील डिक्री के ख़िलाफ़ हो सकती है, ठीक है, वो जो कि सेक्शन 100 के अंदर बताई गई है। फिर डिटर्मिनेशन ऑफ राइट, यानी कि राइट डिटरमाइन करती है डिक्री, ठीक है, ऑर्डर राइट डिटरमाइन नहीं करती, और डिक्री जो है कंक्लूसिवली राइट डिटरमाइन कर रही है। और फिर क्लासेस हैं कि उसकी पांच क्लासेस थी तो ऑर्डर की दो क्लासेस हैं, ठीक है। फिर इमर्जेंस का देख लेते हैं कि डिक्री में ऑर्डर्स शामिल होते हैं, ठीक है, लेकिन और लेकिन डिक्री के decree can not emerge into order, ठीक है, लेकिन ऑर्डर शामिल होते हैं उसमें डिक्री में, और ऑर्डर में डिक्री शामिल नहीं होता, ये चीज़ आप माइंड में रखें। फिर नेक्स्ट इसके डिफरेंस देख लेते हैं, जजमेंट डिक्री ऑर्डर सबके डिफरेंस देख लेते हैं। एज टू एग्जीक्यूशन कहता है कि कि it is a judgment और ऑर्डर, जजमेंट और ऑर्डर हमेशा एग्जीक्यूशन के काबिल होगा, जज डिक्री और ऑर्डर हमेशा एग्जीक्यूशन के काबिल होगा, लेकिन जजमेंट नहीं होता, ठीक है। फिर फॉर्म इसके देख लेते हैं कि decree and judgment always follow the judgment, decree and order always follow the judgment, ठीक है, लेकिन और जजमेंट में ऐसे ग्राउंड्स होते हैं कि जो जिसमें बोथ डिक्री एंड ऑर्डर शामिल होते हैं। फिर अपील जो होती है सिर्फ डिक्री एंड ऑर्डर के ख़िलाफ़ अपील होती है और जजमेंट के ख़िलाफ़ कभी भी अपील नहीं होती। और फिर डिक्री और ऑर्डर की काइंड्स हैं, क्लासिफिकेशन है, लेकिन जजमेंट की कोई कोई भी काइंड्स नहीं है, ठीक है। उम्मीद है आपको ये समझ में आ गई होगी। Thank you, खुदा हाफिज़।